हेलो स्टूडेंट, मैं एकता सिंह आप सभी का Gyan Chaitanya चैनल में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। पिछले वीडियो में मैंने एक आप लोगों को क्वेश्चन दिया था। क्वेश्चन था, अनेक विदेशी यात्रियों ने विजयनगर साम्राज्य का दौरा किया और साम्राज्य से जुड़े सामाजिक, आर्थिक वस्तु स्थिति का बहुमूल्य जानकारी छोड़ा है। निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। तो यहाँ पर तीन ऑप्शन थे, निकोले the Conti Farsi, Abdul Razzaq Venice, Domingo जो थे वो पुर्तगाली के। तो यहाँ पर जो सही आंसर होगा वो मैंने पूछा था कि यहाँ पर आप लोगों को सही आंसर बताना है। तो यहाँ पर जो सही आंसर होगा इसमें से वो है तीसरा ऑप्शन, यहाँ पर बिल्कुल सही है। और बाकी जो है निकोले कॉन्टी फारसी नहीं थे, इटली के थे, अब्दुल रज्जाक वेनिस के, ये भी गलत है, डोमिंगो जो है पुर्तगाली, ये एकदम सही है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सातवाहन राजवंश के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? पहला है, प्रसिद्ध सातवाहन शासक गौतमीपुत्र शातकर्णी ने शकों को पराजित किया तथा कई क्षत्रिय शासकों को परास्त किया। गौतमीपुत्र शातकर्णी का साम्राज्य उत्तर में मालवा से लेकर दक्षिण से कर्नाटक तक विस्तृत था। सातवाहनों ने केवल ब्राह्मणों को करमुक्त गाँव देने की प्रथा की शुरुआत की थी। सातवाहनों की राजकीय भाषा संस्कृत थी। तो यहाँ पर बताना है कि कौन सा कूट जो है वो यहाँ पर सही होता है। तो कूट नंबर एक और दूसरा यहाँ पर सही होता है। तो प्रसिद्ध सातवाहन शासक गौतमीपुत्र शातकर्णी ने शकों को पराजित किया था तथा कई क्षत्रिय शासकों को भी पराजित किया था। तो ये पहला ऑप्शन सही है। दूसरा है गौतमीपुत्र शातकर्णी का साम्राज्य उत्तर से उत्तर में मालवा से लेकर दक्षिण से कर्नाटक विस्तृत था। तो ए, ए बी ऑप्शन यहाँ पर सही है, पहला और दूसरा सही हो जाएगा। आगे है मराठा शक्ति के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला है, छह होते मुगल शक्ति के सम्मुख सर्वाधिक प्रमुख चुनौती मराठा साम्राज्य की तरफ से उत्पन्न हुई। दूसरा है, पेशवा बाल, बालाजी विश्वनाथ ने साम्राज्य मराठा साम्राज्य के पेशवा को कार्यकारी प्रमुख बनाया। तीसरा, चौथ एक सरदेशमुखी प्रदान करने की प्रणाली ने पेशवा को संरक्षण के द्वारा अपनी व्यक्तिगत शक्ति बढ़ाने में मदद की। इसकी मराठा साम्राज्य को शक्तिशाली बनाने में महत्वपूर्ण भूमिका थी। तो इसका जो सही आंसर है वो है दूसरा, दूसरा और तीसरा। तो यहाँ पर डी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मराठा शक्ति के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो ये वाला फिर से आ गया है, आगे देखते हैं। दिल्ली सल्तनत के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, मोहम्मद बिन तुगलक ने 1329 से 30 में प्रतीक मुद्रा की शुरुआत की। दूसरा, मोहम्मद बिन तुगलक ने एक अलग कृषि विभाग दीवान ए कोही बनाया। तीसरा है, तैमूर ने सन 1398 में उत्तर भारत पर चढ़ाई की तथा सुल्तान फिरोज शाह तुगलक द्वारा शासित दिल्ली पर आक्रमण किया। तो यहाँ पर सही कथन बताना है, तो सही कथन है पहला और दूसरा। पहला और दूसरा यहाँ पर सही है, तो आंसर हमारा हो जाएगा सी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण द्वारा परिरक्षित मेहरौली स्थित कुतुब परिसर में स्थित ऐतिहासिक जलाशय हौज ए शमशी शमसी लोकप्रिय रूप से अभिज्ञात हिमालयी जल पक्षी जल मुर्गी के आगमन का उत्सुकता से प्रतीक्षा कर रही है। यह हौज ए शमशी किसके द्वारा निर्मित किया गया था? तो यहाँ पर जो सही आंसर है वो है शमशुद्दीन इल्तुतमिश, ए ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन है, मध्यकालीन भारत के भक्ति आंदोलन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला है, शंकर ने नवी सदी में हिंदुत्व को नई स्थिति निर्धारित देने हेतु हिंदू पुनर्जागरणवादी आंदोलन की शुरुआत की। अद्वैतवाद या एकेश्वरवाद का शंकर का सिद्धांत जन सामान्य के लिए बहुत आकर्षण था। अगला है, रामानंद अपने विचारों के प्रचार प्रसार करने में देसी यानी देसी जो बोलचाल होती है भाषा उपयोग में लाने वाले प्रथम व्यक्ति थे। अगला, रामानंद ने जाति व्यवस्था का विरोध किया तथा समाज के सभी वर्गों से अपने शिष्यों को चुना, भले ही वे किसी भी जाति के हो। तो यहाँ पर जो कथन सही नहीं है उसका हमें यहाँ पर बताना है। तो जो सही नहीं है वो केवल दूसरा है, यानी कि अद्वैतवाद या एकेश्वरवाद का शंकर का सिद्धांत जन मान जन सामान्य के लिए बहुत आकर्षित था। तो दूसरा ऑप्शन जो है वो यहाँ पर सही नहीं है, तो बी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला है, बाबर ने अपने प्रशासन में मनसबदारी व्यवस्था की शुरुआत की। मनसबदारी व्यवस्था के अंतर्गत प्रत्येक अधिकारी को एक रैंक या मनसब प्रदान किया गया था। तीसरा है, बाबर की भूमि राजस्व प्रणाली को जब्ती या बंदोबस्त प्रणाली कहा जाता है। तो यहाँ पर केवल जो दूसरा कथन है वो ही यहाँ पर सत्य है।
मनसबदारी व्यवस्था के अंतर्गत प्रत्येक अधिकारी को एक रैंक मनसब प्रदान किया जाता था। दूसरा यहाँ पर सही है, बाकी पहला और तीसरा जो है वो यहाँ पर गलत है। अगला क्वेश्चन है, मध्यकालीन भारत में शिकदार और कार कारकून पद नाम क्रमशः प्रयोग किए जाते थे। तो ये किसके लिए प्रयोग होते थे ये यहाँ पर बताना है। तो यहाँ पर यहाँ पर जो सही आंसर है वो है सैन्य अधिकारी और लेखपाल के लिए किया जाता था। तो ए ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। तो शिकदार और कानकून कारकुन जो है सैन्य अधिकारी और लेखपाल के लिए किया जाता था। अगला क्वेश्चन है, अजमेर को मदीनातुल हिंद या भारत का मदीना की उपाधि प्राप्त है। प्रत्येक वर्ष पूरे विश्व से सभी संप्रदाय के लोग यहाँ उर्स के वार्षिक उत्सव के अवसर पर एकत्र होते हैं। यह निम्नलिखित अपनी किस वास्तुकला शैली के लिए प्रसिद्ध है? तो यहाँ पर कूट देकर भारतीय इस्लामी, रॉयल राजस्थानी, अरब और अरबी और जैन शैलियाँ। तो यहाँ पर जो सही आंसर होगा वो है जो चारों हैं यहाँ पर डी ऑप्शन, वो यहाँ पर सही है। तो भारतीय इस्लामी भी है, रॉयल राजस्थानी भी है, भारत और अरबी भी है और जैन शैलियाँ भी यहाँ पर हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय इतिहास के माध्यम भारतीय इतिहास के मध्यकाल के दौरान गुर्जर आमतौर पर थे। तो गुर्जर आमतौर पर मध्यकाल में किस प्रकार थे? तो ये यहाँ पर बताना है। तो सही आंसर हो जाएगा हमारा खाना बदोश चरवाहे जो थे वो मध्यकाल में थे गुर्जर। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन से भारत के प्रसिद्ध सूफी संत थे? तो ख्वाजा मोइजुद्दीन चिश्ती, बहाउद्दीन जकारिया, निजामुद्दीन औलिया। तो यहाँ पर लगभग लगभग तीनों ऑप्शन जो है वो यहाँ पर सही है। अगला क्वेश्चन है, पाल राजवंश के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही नहीं है? पहला है, पाल वंश के संस्थापक गोविंद पाल थे। यहाँ पर कथन जो है वो सही नहीं है वो बताने। तो पाल वंश के संस्थापक गोविंद पाल थे, तो यही यहाँ पर गलत हो जाता है क्योंकि गोविंद पाल ना होकर गोपाल थे। तो हमारा जो कथन सही नहीं है वही यहाँ पर बताना है। तो हमारा ये ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। बाकी देखते हैं, विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना धर्मपाल द्वारा किया गया था, ये एकदम सही है। लखीमपुर शिलालेख पाल वंश से संबंधित महत्वपूर्ण स्रोत है, ये एकदम सही है। पाल शासकों द्वारा परमेश्वर, परम भट्टारक एवं महाराजाधिराज जैसी उपाधियाँ अपनाई गईं, तो ये भी सही है। ए ऑप्शन सही नहीं है, तो हमारा आंसर ए हो जाएगा। अगला देखते हैं, निम्नलिखित किस मुगल शासक को शाह ए बेखबर कहा जाता है? तो आंसर हो जाएगा हमारा बहादुर शाह प्रथम। बहादुर शाह प्रथम जो है वो यहाँ पर सही आंसर है। तो सी ऑप्शन जो है वो यहाँ पर सही हो जाएगा। अगला अगला क्वेश्चन देखते हैं। विजयनगर साम्राज्य के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला है विजयनगर साम्राज्य का पहला राजा हरिहर प्रथम एवं अंतिम श्रीरंग तृतीय था। दूसरा है नयनकार प्रणाली प्रांतीय शासन के क्षेत्र की एक विशेष विशेषता थी। प्रशासन में महिलाओं की बड़े पैमाने पर भागीदारी थी। तो विजयनगर साम्राज्य से संबंधित पूछा है। अब यहाँ पर बताना है कि कौन से कथन सही हैं। तो पहला, दूसरा, तीसरा जो है वो तीनों के तीनों यहाँ पर सही हो जाते हैं। तो सी ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। दिल्ली सल्तनत के अंतर्गत भूमि वितरण एवं प्रशासनिक प्रणाली प्रणाली के एक विशिष्ट प्रकार इक्तादारी के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, इक्ता के अनुदान में भूमि पर अधिकार अंतर्निहित था और दूसरा है इक्ताएँ हस्तांतरणीय थी। तो यहाँ पर इक्तादारी के संदर्भ में कथन बताना है। तो यहाँ पर जो सही होगा केवल दूसरा, इक्ताएँ जो है हस्तांतरणीय थी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला है काकतीय वंश के प्रारंभिक शासक पश्चिमी चालुक्यों के सामंत थे। काकतीय वंश के दौरान एक उल्लेखनीय उल्लेखनीय प्रवृत्ति उच्च भूमियों पर सिंचाई के लिए जलाशयों का निर्माण था। काकतीय वंश का उल्लेख इटली के यात्री मार्को पोलो के यात्रा वृत्तांत में दिखाई देता है। यहाँ पर सही कथन बताना है। तो यहाँ पर तीनों के तीनों जो है वो यहाँ पर काकतीय वंश से संबंधित तीनों ऑप्शन सही है। तो हमारा आंसर हो जाएगा डी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित कथनों में से कौन से कथन विजयनगर साम्राज्य के संदर्भ में सत्य हैं? पहला, हम्पी अवशेष विजयनगर के शासकों के सांस्कृतिक योगदान के विषय में सूचनाएँ प्रदान करते हैं। ताम्रपत्र शिलालेख जैसे देवराय द्वितीय की श्रीरंगम ताम्रपत्र विजयनगर शासकों की वंशावली और उपलब्धियाँ प्रदर्शित करती हैं। तो यहाँ पर जो सही ऑप्शन है वो है पहला और दूसरा, दोनों ही ऑप्शन जो हैं वो सही हैं। तो सी ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा हम्पी से संबंधित। अगला क्वेश्चन देखते हैं, दिल्ली सल्तनत के दौरान निम्नलिखित में से कौन घोरा और सनम की सर्वश्रेष्ठ व्याख्या करता है? तो यहाँ पर घोरा और सनम की व्याख्या यहाँ पर बतानी है, तो हमारा आंसर हो जाएगा ये राग के प्रकार हैं। तो घोरा और सनम जो हैं वो राग के प्रकार थे। अगला क्वेश्चन है, मुगल काल के दौरान सेठ, बोहरा एवं बंजारा किस रूप में पहचाने जाते थे? तो हमारा आंसर हो जाएगा व्यापारी।
ए ऑप्शन सही है। अगले क्वेश्चन की तरफ़ बढ़ते हैं और देखते हैं। चित्रकला चित्रकला में, यहाँ पर चित्रकला नहीं, चित्रकला है। मुगलों का योगदान उल्लेखनीय रहा था। मुगल चित्रकला के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, मुगल चित्रकला की नींव बाबर द्वारा रखी गई थी। सबसे महत्वपूर्ण कृति हजीनामा है, जिसमें 1200 चित्र शामिल हैं। जहांगीर के शासनकाल में मुगल चित्रकला अपने चरम पर पहुँच गई थी। तो यहाँ पर दूसरा और तीसरा जो है वो यहाँ पर सही होने चाहिए। तो दूसरा और तीसरा ही यहाँ पर सही है, पहला और पहला यहाँ पर गलत हो जाएगा, क्योंकि जो चित्रकला है वो अकबर के समय से शुरू होती दिखाई देती है। तो दूसरा और तीसरा यहाँ पर सही हो जाएगा। अगला है मध्यकालीन भारत में बंदोबस्त प्रणाली एवं दहशाला प्रणाली को भू राजस्व प्रणाली के रूप में जाना जाता है, जिसे निम्नलिखित किसके द्वारा शुरू किया गया था? तो आंसर हमारा होगा अकबर एवं टोडरमल द्वारा। तो बी ऑप्शन यहाँ पर एकदम सही है, बी ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, दिल्ली सल्तनत के दौरान मुकद्दम या चौधरी का ओहदा प्रयुक्त किया जाता था। तो दिल्ली सल्तनत में मुकद्दम और चौधरी होते थे, तो इसका सही आंसर है ग्राम मुखिया के लिए। तो सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत में मध्यकाल में पदनाम सर ए नौबत एवं वक वकनवीस का उपयोग किस संदर्भ में किया जाता था? तो यहाँ पे वकन वकनवीस जो है वाक्य नवीस होना चाहिए। तो इसका जो सही आंसर है वो है सैन्य प्रमुख और खुफिया अधिकारी हेतु। सर ए नौबत सैन्य प्रमुख और वाक्य नवीस जो है खुफिया अधिकारी होते थे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, विजयनगर साम्राज्य के वास्तुशिल्प के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला है, विजयनगर वास्तुशिल्प की प्रमुख विशेषताएँ ऊँचे राय गोपुरमों या दरवाजों के निर्माण तथा मंदिर परिसरों में वक्र स्तंभों से निर्मित कल्याण मंडप थी। दूसरा है, स्तंभों पर सबसे ज़्यादा उत्कीर्ण पशु हाथी हैं। तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा, केवल पहला ही यहाँ पर सही है। तो जो विजयनगर की वास्तुशिल्प है उसकी विशेषता यह है कि बहुत ऊँचे राय गोपुरम या दरवाजों के निर्माण किया गया है।
और साथ ही स्तंभों से निर्मित कल्याण मंडप भी इनकी एक विशेषता है वास्तुशिल्प की। तो केवल ए ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, संगम काल के दौरान पट्टिना पल्लई किससे संबंधित है? तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा पुहार पत्तन में नियोजित सीमा शुल्क के कर्मचारी गण से संबंधित। तो डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तकें अबुल फजल द्वारा लिखी गई हैं? तो अबुल फजल द्वारा लिखी गई हैं वो है आईने अकबरी और रुकात। तो सी ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, मध्यकालीन भारत के संदर्भ में अहदी का तात्पर्य है। तो अहदी का तात्पर्य जो है वो है सामान्य सैनिकों की तुलना में अधिक वेतन पाने वाले अभिजात्य सैनिक। तो सी ऑप्शन यहाँ पर एकदम सही हो जाएगा। अगला, निम्नलिखित में से कौन सी कन्नौज के शासक हर्षवर्धन की कृति नहीं है? तो यहाँ पर हर्षवर्धन की जो कृतियाँ नहीं हैं वो हमें यहाँ पर बताना है। तो रत्नावली तो कृति है, प्रियदर्शिका भी है और नागानंद ये भी हर्षवर्धन द्वारा लिखी गई कृति है और जो उरुभंगम जो है वो हर्षवर्धन की लिखी हुई नहीं है। तो हमारा आंसर हो जाएगा उरुभंगम। और जो उरुभंगम है वो कृति लिखी गई थी भास के द्वारा, तो आंसर हमारा उरुभंगम ही है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित पुस्तकों में से कौन सी पुस्तकें संस्कृत में नहीं लिखी गई थी? तो पहली है पाणिनि की अष्टाध्यायी, पाणिनि की अष्टाध्यायी, अश्वघोष की बुद्धचरित, बाण बाणभट्ट की कादम्बरी। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा उपयुक्त में से कोई नहीं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से स्मारक फतेहपुर सीकरी में बनाए गए। तो यहाँ पर सही उत्तर चुनना है। तो फतेहपुर सीकरी में जो स्मारक है वो अकबर का मकबरा, बुलंद दरवाजा फतेहपुर सीकरी में, पंचमहल भी है, जोधाबाई महल भी है और अकबर का मकबरा जो है वो फतेहपुर सीकरी में नहीं है, चूँकि आगरा में तो है लेकिन फतेहपुर सीकरी में नहीं है। तो ए ऑप्शन को हम काट देंगे, बाकी हमारा आंसर हो जाएगा सी। आगे देखते हैं, तुजुक ए बाबरी बाबरनामा के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, यह मुगल साम्राज्य के संस्थापक बाबर द्वारा लिखी गई आत्मकथा है। इसका अंग्रेजी भाषा में अनुवाद, प्रथम अनुवाद जो है जॉन लेडन और विलियम आस, अस्किन, अस, अस तो एसिरकन द्वारा किया गया था। तीसरा, मूलतः यह फारसी भाषा में लिखी गई थी। तो इसका जो सही कोड है, वो सही आंसर है, वो है पहला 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 सही है और दूसरा, और ये फारसी भाषा में लिखी गई, ये यहाँ पर सही नहीं है। तो हमारा आंसर हो जाएगा पहला और दूसरा यहाँ पर सही है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने अपना अपना संस्मरण लिखा है? तो यहाँ पर अपना संस्मरण संस्मरण किसने लिखा है ये यहाँ पर बताना है। तो सही आंसर हो जाएगा जहांगीर द्वारा संस्करण लिखा गया है। तो आंसर केवल तीसरा सही है। अगला क्वेश्चन है, गौतम पुत्र शातकर्णी के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला है, वह अपने आप को एकमात्र ब्राह्मण कहता था। उसने शक को पराजित किया था। उसने शाहरात वंश को नष्ट कर दिया जो नहपान से संबंधित थे। उसने मुख्यतः गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा क्षेत्र पर राज्य किया था। तो यहाँ पर पहला, दूसरा और जो तीसरा है वो यहाँ पर सही है और चौथा ऑप्शन सही नहीं है। तो डी और डी ऑप्शन जो है वो सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, चालुक्य राजा पुलकेशिन द्वितीय ने किस फारसी राजा के पास अपना दूत भेजा था? तो सही आंसर हो जाएगा खुसरो द्वितीय। तो चालुक्य राजा पुलकेशिन द्वितीय ने फारसी राजा के पास अपना दूत भेजा था। तो जो फारसी राजा है वो खुसरो द्वितीय है। अगला क्वेश्चन है, विद्रोह का प्रयास करने पर कौन सी सूफ, कौन से सूफी संत को जलालुद्दीन खिलजी द्वारा मार दिया गया था? तो यहाँ पर जलालुद्दीन खिलजी है तो सीधी मौला जो है वो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा, सीधी मौला को मार दिया गया था। अगला क्वेश्चन है, दहसाला व्यवस्था किसके द्वारा किए गए सुधारों पर आधारित है? तो दहसाला व्यवस्था है टोडरमल द्वारा, टोडरमल द्वारा। अगला है, अगला क्वेश्चन है, किसने राज, रजिया सुल्तान के विरुद्ध विद्रोह का आयोजन किया था? तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा निज़ाम उल जुनूदी ने। तो सी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही है। अगला देखते हैं, भारत के मध्यकाल के दौरान कई शासकों ने नई मुद्राएँ जारी की। इस संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? तो यहाँ पे गलत हमें बताना है, गलत कथन। सबसे पहला, शेर शाह सूरी ने सर्वप्रथम रुपया नामक सिक्का जारी किया था। मोहम्मद बिन तुगलक ने तांबे के सिक्कों को सांकेतिक मुद्रा के रूप में जारी किया था।
औरंगज़ेब ने स्वयं के द्वारा जारी किए गए सिक्कों पर इस्लामिक आस्था का प्रतीक कलमा लिखवाने का प्रारंभ किया था। डी है, विजयनगर साम्राज्य के कई सिक्कों पर तिरुपति देवता की आकृति बनी हुई है। तो यहाँ पर गलत कथन ही बताना है तो आंसर हमारा सी हो जाएगा कि औरंगज़ेब ने स्वयं के द्वारा जारी किए गए सिक्कों पर इस्लामिक आस्था का प्रतीक कलमा लिखवाने का प्रारंभ किया था। तो सी ऑप्शन यहाँ पर गलत हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, मराठा प्रशासन में राजस्व के लिए भूमि की नाप की इकाई के रूप में निम्नलिखित में से किसका उपयोग किया जाता था? तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा काठी। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सी स्मारक मुगलों से संबंधित है? तो मुगलों से संबंधित बताना है तो बुलंद दरवाजा संबंधित है, अलाई दरवाजा, जामा मस्जिद है। तो यहाँ पर एक और चार होना चाहिए तो एक और चार यहाँ पर जो है वो सही है। पुराना किला जो है सल्तनत काल से संबंधित है, अलाई दरवाज़ा भी सल्तनत काल से संबंधित है तो ये यहाँ पर गलत हो जाएगा तो हमारा ऑप्शन सी यहाँ पर सही है। तो आज का लास्ट सवाल है जो आप लोग कमेंट करके बताएँगे और बताएँगे कि आज आपने कितना स्कोर किया है। तो लास्ट क्वेश्चन जो है, मध्यकालीन भारत के संदर्भ में मकतब खाना से अभिप्राय है। तो मकतब खाना से अभिप्राय क्या है ये आप कमेंट में लिख सकते हैं और इसका जो आंसर है वो नेक्स्ट वीडियो में आपको पता चल जाएगा। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए और हाँ, जब भी आप अप, ये वाला क्वेश्चन आंसर का प्रैक्टिस सीरीज़ का वीडियो देखते हैं तो आप हमेशा पेन कॉपी लेकर बैठेंगे और अपना स्कोर चेक करेंगे कि आज मैंने चालीस क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चन सही कर पाए हैं। तो इससे आपको और पढ़ने के लिए मोटिवेट जो है वो स्वयं से मिलेगी। तो अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।